अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है चल है? उम्मीद आप खैरियत से होंगे। मैं हूँ Hammi Ch और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल Hammi Ch। आज एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हुआ हूँ। आज आप मैं आपको अगला मॉडल पेपर करवाऊंगा। उम्मीद आपको मेरी पिछली वीडियो पसंद आई होगी। तो चलते हैं हम अपनी वीडियो के साथ। और जो शॉर्ट शॉर्ट क्वेश्चन मैं सिर्फ आपको वही करवाता हूँ जो पेपर में आते हैं, और जो पेपर में नहीं आते वो मैं आपको नहीं करवाऊँगा। और जो लॉन्ग है वो भी मैं आपको बता दूँगा, नोट्स भी बना दूँगा उसके। तो चलते हैं हम आज के हम वीडियो लेक्चर की जानिब।
अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, तो क्या हाल है? मैं हूं Hammi Ch और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल Hammi Ch। तो आज मैं आपको अगला पेपर शॉर्ट पे, पेपर करवाऊंगा कि जो जो अहम सवाल है वो करवाता हूं। तो चलते हैं हमारे अपने शॉर्ट क्वेश्चन की जाना। इसमें क्या कह रहा है कि देखें AutoCad के इस्तेमाल लिखें। इसको मैं आपको शॉर्ट करके करवा दूंगा। देखें AutoCad के इस्तेमाल लिखें। कहते हैं कि AutoCad कहाँ इस्तेमाल होती है, कि AutoCad दुरुस्त ज़्यादा दुरुस्तगी से ड्राइंग बनाने के लिए, बेहतर बनी हुई ड्राइंग में आसानी करने के लिए। AutoCad ज़्यादा दुरुस्तगी से दुरुस्तगी से ड्राइंग बनाने के लिए, ड्राइंग बनाने के लिए, आगे ड्राइंग को लंबे अरसे तक महफूज करने के लिए, ड्राइंग को लंबे अरसे या ज़्यादा अरसे तक महफूज रखने के लिए। बस आपने दो नंबर का शॉर्ट क्वेश्चन आएगा, बस आपने दो, ये सिर्फ दो लिख देनी है इसकी इस्तेमाल। आ, आगे कह रहे हैं स्केल कमांड क्या है, AutoCad में स्केल कमांड क्या होती है। स्केल कमांड ये देखें यहाँ पे स्केल कमांड लिखा और ड्राइंग को ये मुतालिया ये यकसानियत से छोटा बड़ा करने के लिए स्केल कमांड इस्तेमाल होती है। तो इसको मैं मज़ीद छोटा कर देता हूँ स्केल कमांड। आप इसके नोट्स बनाते जाएं, जैसे जैसे मैं बता रहा हूँ वैसे वैसे आप करते जाएं।
स्केल कमांड कि छोटा या बड़ा करने के लिए इस्तेमाल होता है, बस इस तरह आप कर दें स्केल कमांड ऑब्जेक्ट को को छोटा या बड़ा करने के लिए इस्तेमाल होती है। बस इतना आप कर दें, आपको दो नंबर मिल जाएगी इसके। आगे कह रहा है कि ट्रिम कमांड किसे कहते हैं? ये देखिए ट्रिम कमांड, ये इस ट्रिम का मतलब होता है किसी चीज़ को दरमियान से कट करना। इसको ऐसे कर देना कि ऑब्जेक्ट में किसी किनारे, ऑब्जेक्ट में किसी हिस्से को छोटा करने के लिए ट्रिम कमांड इस्तेमाल होती है। ट्रिम कमांड ड्राइंग ऑब्जेक्ट में ऑब्जेक्ट में बाहर निकले हिस्से को ख़त्म करने के लिए ये कमांड इस्तेमाल होती है, ये कमांड इस्तेमाल होती है। आगे क्या कह रहा है, आर्थो का मकसद बयान करें। नीचे वाले सवाल आपको छोड़ देना, आठवां भी छोड़ देना। आर्थो का मतलब है कि अमूदी दर्जे या उफ़की लाइन लगाने के लिए आर्थो को इस्तेमाल करते हैं। ये देख आर्थो, आर्थो का मकसद नब्बे डिग्री दर्जे पर अमूदी या उफ़की लाइनें लगाने के लिए आर्थो इस्तेमाल करते हैं, आर्थो हम इस्तेमाल करते हैं। बस इतना आपने कर देना। आपके आपने ये छोड़ देना, ये छोड़ देना। सातवां बोलन ऑप्शन ऑपरेशन की तारीफ करें। इसका आपने करना कि बोलन ऑपरेशन की मदद से मुख्तलिफ पार्ट्स को एक करके पार्ट बड़ा पार्ट बना दिया जाता। बोलन पार्ट, बोलन ऑपरेशन, इसकी मदद से मुख्तलिफ़ पार्ट्स को यकजा यानी एक जान, एक जैसा करके करके एक पार्ट बना दिया जाता है, पार्ट बना दिया जाता है। आगे क्या लाइन, नौवां सवाल देखिए, लाइन किसे कहते हैं, लाइन की तारीफ़ करें। लाइन शक्ल जिसकी सिमत से लंबाई होती है, चौड़ाई नहीं होती, इसको लंबाई लाइन कहते हैं। लाइन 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 की सिर्फ लंबाई होती है और चौड़ाई ना होने के बराबर होती है। आपने बस इतना कर देना, आपको नंबर मिल जाएंगे इसके। देख, लाइन की सिर्फ लंबाई होती है, चौड़ाई ना होने के बराबर होती है। तो इतना आज तक इतना ही, बाकी मैं आपको कल बताऊंगा। अगला मॉडल पेपर मैं आपको कल करवाऊंगा। तो चलते ठीक, जो जो मेरे चैनल पे नए दोस्त नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और ताकि आपको हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।